Hi friends, welcome back to Indian Yakker. और आज की वीडियो में हम देखेंगे कि हमारी जो अर्थ है उस पर जो satellite हम भेजते हैं, isro जो satellite भेजती है या कोई भी नासा या स्पेसएक्स, वो satellite किस दिशा में मूव करते हैं अर्थ के, ठीक है। तो सबसे पहले हम देखेंगे ये सामने आपका अर्थ दिख रहा है और ये हमारा इंडिया है। तो आप देखेंगे ये वेस्ट साइड है और ये ईस्ट साइड है, ये नॉर्थ और ये साउथ। तो जनरली हमारी अर्थ जो होती है वो वेस्ट से ईस्ट की तरफ मूव करती है, मतलब इस दिशा से इस दिशा की ओर, ठीक है। तो हम देखते हैं ये इस तरह से हमारी अर्थ राउंड करती है, ठीक है, नॉर्मली। तो वेस्ट से ईस्ट की ओर, और ये इस तरह से मूव करके मूव करती है हमारी अर्थ। और अभी हम देखेंगे कि हमारे जो satellite होते हैं वो क्या होते हैं। satellite हम उनको बोलते हैं जो हमारे अर्थ के चारों ओर चक्कर लगाते हैं, ठीक है। तो देखें तो मून भी हमारा एक satellite है, लेकिन वो नेचुरल satellite है, ठीक है। और जो हम आर्टिफिशियल satellite जो नासा, isro या फिर स्पेस एक्स कोई भी जो एजेंसी है, स्पेस एजेंसी है, वो जब satellite को भेजती है तो वो किस तरह से भेजती है। तो पहले तो हम देखेंगे कि जो satellite होते हैं वो तीन तरह के होते हैं। पहला होता है हमारा low orbit earth, low earth orbit, जिसका जो रेंज होता है अपने अर्थ से, अर्थ के जो सरफेस से होता है वो 160 किलोमीटर से लेके 1600 किलोमीटर तक होता है। और जो सेकंड होता है वो मीडियम, मीडियम अर्थ ऑर्बिट होता है, जो कि करीब दस हज़ार से बीस हज़ार किलोमीटर तक उसका जो कक्षा होती है उस, उसमें होता है। और जो लास्ट में होता है वो हाई अर्थ ऑर्बिट होता है, जो कि कम से कम छत्तीस हज़ार या थर्टी सिक्स थाउजेंड से ऊपर होता है। तो इनका जो जैसे कि हमारी पृथ्वी के चारों जो चक्कर लगाते हैं तो वो चौबीस घंटे में हमारी अर्थ एक चक्कर पूरा कर लेती है, उसी के अकॉर्डिंग दिन रात होते हैं, ठीक है, एक दिन पूरा हो जाता है, ठीक है, अपने अक्ष पे। तो जब अर्थ इस तरह से एक एक चक्कर लगाने में ट्वेंटी फोर आवर लेती है, तो नॉर्मली जो जो अपने satellite होते हैं वो भी ट्वेंटी फोर आवर्स ही लेते हैं। और यदि थोड़ा ऊपर वाली कक्षा में तो वो बारह घंटे से लेके तो चौबीस घंटे के बीच में अपना एक पूरा चक्कर लगा लेते हैं पृथ्वी का। और satellite भेजने का रीज़न ये रहता है कि जब satellite भेजा जाता है तो वो सिक्योरिटी है, आपका मौसम से संबंधित जो जानकारी है, ठीक है, आपके मोबाइल में आप जो जीपीएस देखते हैं, आप अपना जो ट्रैक करते हैं मैप को, या फिर कॉलिंग के लिए, ये सब काफ़ी जो है उसके कारण satellite को ऊपर भेजा जाता है, जिससे हमें वहाँ का जो पूरा डेटा है हमारा अर्थ का वो मतलब एडवांस में मिलता रहे या ये लाइव मिलता रहे ट्रैकिंग के लिए। तो हम satellite इसलिए भेजते हैं। अब हमारा क्वेश्चन आता है कि ये satellite जो होते हैं वो किस दिशा में राउंड करते हैं, ठीक है। तो मैं आपको बता दूं कि जब satellite को भेजा जाता है तो satellite, suppose this is the one satellite I make it, okay. तो जैसे ये सब satellite रॉकेट से ऊपर जाता है, ठीक है, तो हमारी अर्थ आपको पता है वेस्ट से ईस्ट की तरफ मूव हो रही है। तो हमारा satellite जैसे ये सपोज 160 या 200 किलोमीटर पे, तो वो भी पृथ्वी के साथ ही राउंड करता है, ठीक है। लेकिन उसकी जो कक्षा रहती है, वो जो क्लास रहती है, उसे कक्षा जो रहती है, उसका ऑर्बिट जो रहता है वो जो साइंटिस्ट है वो इस तरह से सेट करते हैं कि उस पर जो सोलर पैनल है, आप देख सकते हैं कि ये सोलर पैनल है, ये इसलिए ज़रूरी क्योंकि इसके अंदर का पूरा फंक्शन सही दिशा, सही तरीके से चलता रहे। तो इसका जो डायरेक्शन होता है वो इस तरह से सेट करते हैं कि जो सनलाइट है वो प्रॉपरली इसे मिलती रहे, ठीक है, ज़्यादा से ज़्यादा मिले, तो उस तरह से सेट करते हैं। बाकी इसका जो डायरेक्शन होता है वो पृथ्वी के साथ वेस्ट से ईस्ट की तरफ होता है, ठीक है। हाँ, इसकी स्पीड थोड़ा ज़्यादा कम हो सकती है satellite की, लेकिन जनरली ये इस तरह से ही मूव करता है पृथ्वी के साथ, वेस्ट से ईस्ट की तरफ, ठीक है। और वो यदि हम satellite को यदि ऐसा समझें कि हमें पृथ्वी से satellite का दिशा कैसे लगेगी, तो वो एक्चुअली स्टेटिक ही लगती है क्योंकि वो पृथ्वी के साथ ही घूमता है, ठीक है। कोई कोई satellite यदि ज़्यादा दूरी पर है तो वो कम समय में पूरा कर लेते हैं किसकी स्पीड कम, लेकिन satellite कभी भी इधर से इधर नहीं जाएगा, ठीक है। वो वेस्ट से ईस्ट की तरफ ही पृथ्वी के साथ ही घूमता है, राउंड लगाता है। तो आई होप दोस्तों कि आपको ये <laughs> छोटा सा वीडियो अच्छा लगेगा। और ये मैंने इसलिए बनाया कि काफ़ी, जैसे अभी हम हमारा Chandrayana गया है और हमारे isro ने कई satellite भी लॉन्च किए हैं और हमेशा करता रहता है, तो वो किस तरह से पृथ्वी के चक्कर लगाते हैं ये काफ़ी के माइंड में आता रहता होगा। तो ये वीडियो आपको अच्छा लगेगा। छोटा सा वीडियो है पर इन्फॉर्मेटिव वीडियो है। प्लीज़ चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कीजिएगा। बाय। जय हिंद, जय भारत, जय isro और chandrayaan3 सक्सेस हो। तो मिलते हैं किसी नए वीडियो में। Bye bye.